बॉर्णिंग बच्चों आप लोगों ने 6.5 मैंने आपको कंप्रीट करवा दी थी टोड़े वी विल स्टार्ट यूर एक्ससाइज 6.6 ठीक है देखे बटा इसके लिए आपको मैंने जैसे की इसकी यूनिट की स्टार्टिंग में आपको प्राइम फेक्टराजेशन का कॉं एक मैथड कहलाता है फेक्टर ट्री दूसरा कहलाता है डिविजन मैथड किस तरीके से हम प्राइम फेक्टराजेशन निकालते हैं देखे बहुत इजी है फर्स जैसे हमने एक्जामपल ले रहे हैं आपकी बुक काई 42 देखे अगर हमने आपका 42 नंबर लिया और फेक्टर 6 into 7 ठीक है 42 को हम लिख सकते है 6 into 7 अब 7 प्राइम नंबर है इसको नहीं ब्रेक कर सकते है 6 को अगेन हम ब्रेक कर सकते हैं कितने में बिटा 2 into 3 यानि कि 6 को हम लिख सकते है 2 into 3 ठीक है अब देखे 2 आपका प्राइम नंबर है 3 भी आपका प्राइम नंबर है अब ये ब्रेक के आपके जो बज जाते हैं प्राइम नंबर ये हो गई इसके प्राइम फेक्टराइजेशन तो आप यहाँ पर लिखेंगे प्राइम फेक्टराइजेशन और फॉर्टी टू कौन-कौन से लेंगे बच्चे हम टू इंटू थ्री इंटू सेवन ये वाले जो ये लास्ट में बचे हैं प्राइम नंबर उनको हम लें लेंगे ये कहलाएगा इसका प्राइम फेक्टराइजेशन अगर हम प्राइम फेक्टराइजेशन डिवीजन मेथर्ट से करें तो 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 बजा टू यहाँ पर वन बच्चा टू एट जा 16 एटीन टाइम टू से अगें डिवाइट करेंगे टू नाइन जा 18 थी से करेंगे थी थी जा 9 और थी वन जा 3 ठीक है बच्चे अब यहाँ पर कब तक करते हैं जब तक आपका रिमेंडर वन ना बच जा है तो अब इसके प्राइम पी एफ लिख दिया हमने शॉर्ट फॉर्म लिख दी ओफ 36 कौन कौन से नंबर लेंगे हम बच्चे यह वाले नंबर 2 x 2 x 3 x 3 देखे बचा अब अगर हम इसको डिविजन मैथड से करें और इस वाले को इस मैथड से करें तब भी आपका अंसर सेम आएगा सपोज हमने 42 को करा डिविजन मैथड से तो यह 2 से डिवाइड किया 2 2 जा 1 2 वन जा 2 3 से करेंगे 3 7 जा 21 फिर 7 वन जा 7 देखे यही आ रहा है ना 2 x 3 x 7 2 x 3 x 7 इट मीज चाहे आप इस मैथड से करें चाहे यह वाले मैथड से यह आंसर विल आलवेज भी सेम अब देखे आईए अब हम इस वाले को हम करते हैं फेक्टर ट्री मैथड से सपोज आपका 36 है हमने इसको ब्रेक किया आप किस तरीके से लिख सकते हैं बेटा अलग अलग तरीका भी हो सकता है जैसे 36 को आप 18 x 2 भी लिख सकते हैं 36 को 9 into 4 भी लिख सकते हैं, तो हमने suppose यहां 18 into 2 करके ले लिया, आप 18 to 36 होता है, अब 2 तो break नहीं होगा, 18 को break कर देंगे, 18 कैसे लिख सकते हैं, 36 जा 18 लिख सकते हैं, ठीक है बच्चे, अब 3 prime number है, नहीं break होगा, 6 को break कर सकते हैं, तो कितना आ गया, 2 और 3, तो देखें, अब आप देख रहें, ये वाला, ये वाला, और ये वाला, और ये वाला, तो ये क्या बन गए, आपके prime factor, ये बढ़ गए prime factorization, तो इसमें हम लिखेंगे, 3 into 2 into 3 into 2, देखें, जब हमने इस से किया था, 3 into 3, ठीके बच्चे, तो ये आपके हो गए, कौन सा method, prime factorization by factor 3, and division method, ठीके बच्चे, अब आपकी जो exercise 6.6 है, इसमें आपका जो A part है, use the factor 3 method, to find the prime factor, of the following number, और इसका जो B part है, use division method, to find the prime factors, of the following, देखें, अब हम exercise 6.6 के, तीन आप लोग खुद करेंगे, suppose आप second, four और six आप खुद करेंगे, इसमें भी second, four और six, इसमें five है, तो आप two, बिटा मैं इसलिए आपको homework देती हूं, कि जब आप जब तक आप खुद नहीं करेंगे, तब तक आपको practice नहीं होगी, मैं आपको वीडियो में सारे question send कर सकती हूं, लेकिन practice आपकी तभी होगी, आपको concept चभी आएगा, जब आप question खुद नहीं करेंगे, मैं आपके सारे question solve करके दे देती हूं, लेकिन आप खुद करने की ज़रूर try करिएगा, अब देखे, यहाँ पर है exercise 6.6, एका first part, suppose हमने लिया 24, अब आपको factor 3 method से इसको निकालना है, second मैंने homework में दिया है, fourth भी homework में है, sixth भी homework में है, तो 24 को आप जब break करेंगे, तो कैसे लिख सकते हैं, इसमें 6 into 4 भी लिख सकते हैं, 8 into 3 भी, आप कैसे भी करें, जो last के आपके factor आएंगे, आपके सब में same आएंगे, अब 3 को break नहीं कर सकते हैं, इसको कर लिख सकते हैं, तो 4 भी जा 8, अब 4 को break कर लिख सकते हैं, 2 into 2, ठीक है बच्चे, अब आपका क्या बना, prime factorization of 24, कौन-कौन से बच्चे, 2, 2, 2, 2 और 2, इसी का, question number 3 में हाँ, आपका 72, 72 को देखिए, अब आप break करिए, देखिए 72 को आप किस तरीके से कर सकते हैं, बटा, इसको आप कर सकते हैं, 2 into 36, अब 36 को break कर दीजे, 18 into 36, अब 18 को break करतीजे, यह बहुत easy है, 3 into 6, अब 6 को break कर दीजे, 2 into 3, अब आपके क्या बजगे, PF of 72, PF यहाँ पर आपका है बटा, prime factization, यह number ले लेंगे, 3 into 2 into 3 into 2, ठीक है, तो देखिए, नहीं, sorry बटा, इसमें आपका ये वाला भी आएगा, हाँ जी बच्चे, इसमें आपका कौन केंसे हो गए, ये वाला, एक ये वाला 2 हो गया, उसके बाद, फिर 3 हो गया, फिर उसके बाद 2 हो गया, फिर 3 हो गया, और फिर 2 हो गया, अब आप इसको किसमें चेंज कर लीजिए, ascending order में, तो 2 into 2 into 2 into 3 into 3, ठीक है बच्चे, यह आपका हो गया, क्या, factor T method, factor T method का, जिसे कि हमने, first और कौन सा question किया भी, third question, now we are taking question number 4, 5 sorry, question number 5 ले ले लेते, इसी का, तो question number 5 का है, आपका 81, अब देखे, आप 81 को आप break कर दीजे, 9, 9 जा 81, ठीक है, अब 9 आपका क्या है, दुबारा break हो सकता, यह prime number नहीं है, तो यह हो जाएगा, आपका 3, 3, जा 9, और यह भी आगया, आपका 3, 3, जा 9, तो इसके PF क्या हो गए, PF of 81, is equal to, 4 time 3, 1, 2, 3, ठीक है, यह आपका हो गया, तो इस तरीके से हमने, इसके, first question, third question, fourth question कर लिए, ठीक है बच्चे, अब आप, यह जो बच्चे हैं, इनको खुट ट्राई करिएगा, मैं आपको इनकी solution भेज दूँगी, तब तक आप अभी, A part complete करिएगा, B part हम next video में start करेंगे,